Hello students, welcome back to the Solitude Education. तो इस लेक्चर में बच्चे हम बात करने वाले हैं डीडीए के बारे में। आप सभी को पता है कि डीडीए ने अपना डेट अनाउंस कर दिया है और एग्जाम भी बहुत ही जल्द आपका होने वाला है। That is 28, 29 and first of April को आपका एग्जाम होने वाला है। तो हमें क्या करना है, हमारे पास मुश्किल से 20 से 22 दिन बचे हैं और तो हमें बेस्ट से बेस्ट क्या करना है जिससे हमारा सिलेक्शन हो जाए। सबसे बड़ी बात, ये एक उन बच्चों के लिए सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है जिनका एसएससी में पेपर या तो खराब हो चुका है एसएससी मेंस का, या जिनका एसएससी में सिलेक्शन नहीं हुआ था, उनके लिए सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। बेस्ट अपॉर्चुनिटी इसलिए है क्योंकि डीडीए भी एक सेंट्रल गवर्नमेंट की ही जॉब है। अगर किसी को नहीं पता है तो बच्चे मैं बता दूं, DDA is also for the central government. DDA भी सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, आपको पे स्केल भी वही मिलेगा जो सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब में मिलता था। और दूसरा सबसे बड़ा बेनिफिट जो डीडीए में रहता है कि आपकी पोस्टिंग हमेशा दिल्ली में रहती है, आप दिल्ली के बाहर कभी भी प्लेस नहीं होंगे, तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट में रहने वाले हैं अगर आप दिल्ली में रहना चाहते हैं मैं एक मेट्रो सिटी के अंदर, और दूसरा सेंट्रल गवर्नमेंट में काम करना चाहती हैं तो DDA is the best option. तीसरा सबसे बड़ा बेनिफिट जो डीडीए देती है वो ये है कि डीडीए 2 से 3 महीने में सब कुछ करा देगी। अप्रैल में मान लीजिए मार्च एंड में पेपर ले रही है तो अप्रैल मई जून 3-4 महीने में सब कुछ खत्म कर देगी। 3-4 महीने में आपका रिजल्ट भी दे देगी और आपकी ज्वाइनिंग भी करा देगी। यानी कि आपका आपको आने वाले 3-4 महीने के अंदर कहीं पे जॉब लेनी है, आपको अपनी ज्वाइनिंग लेनी है, तो DDA is the best option. DDA से अच्छा ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। मैं बात करूंगा पूरे एक स्ट्रैटेजी की, क्या फॉलो करना है, क्या नहीं करना है और किस तरह का पैटर्न रहता है, सारी चीजें मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा यहाँ पे, ठीक है। तो मैं ये कहता हूं कि जिनका पेपर खराब हो चुका है भाई, जिनका पेपर एसएससी में जो बिल्कुल बेकार परफॉर्मेंस करके आए हैं, या पेपर एसएससी मेंस का बिगड़ गया, या फिर किसी का प्री नहीं हुआ था, या किसी कोई काफी टाइम से तैयारी कर रहा है, इमीडिएट जॉब चाहिए, तो ये बेस्ट ऑप्शन है। इससे बेस्ट ऑप्शन नहीं मिलेगा आपको डीडीए से। तो be prepare, be focus on DDA, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, दिल्ली में रहोगे हमेशा और ज्वाइनिंग भी बड़ी जल्दी करा देगा। और चौथी एक सबसे बड़ी बात है जो डीडीए के अंदर है कि डीडीए में अगर आप जे लगते हैं तो 3 से 4 साल में आपको वो ए भी बना देता है, असिस्टेंट इंजीनियर आप बन जाओगे डेफिनेटली, ठीक है। 2018 में 2018 बैच के जितने भी बच्चे थे जो लगे थे जेई के लिए, वो आज के टाइम में सब असिस्टेंट इंजीनियर एई बन चुके हैं। तो आप देख सकते हैं एक नंबर ऑफ अपॉर्चुनिटीज डीडीए में आपको मिलती है, ठीक है। अब थोड़ा सा एग्जाम पैटर्न के बारे में बात करेंगे कि एग्जाम पैटर्न सबको पता है कि भैया वन ट्वेंटी क्वेश्चंस डीडीए के अंदर आते हैं। 120 में 80 सवाल जो होंगे, 80 क्वेश्चन are of technical और 40 क्वेश्चंस जो होंगे वो non technical, 40 question non tech के होते हैं। सबको पता है इस पैटर्न के बारे में। अगर नहीं पता तो मैं थोड़ा सा ब्रीफ यहाँ पे आपको बता दूं। 80 टेक्निकल पूछेगा, 120 मार्क्स का पेपर होगा, 2 आवर्स का टाइम होगा, 2 आवर्स का टाइम होने वाला है आपके पास, 2 घंटे का। 80 टेक्निकल रहेगा, उसमें 40 नॉन टेक्निकल रहेगा। नॉन टेक्निकल में 4 सेक्शन पूछेगा, आ, 10 क्वेश्चन आपसे क्या पूछेगा।
रीजनिंग के पूछेगा, 10 question is of reasoning, 10 question of aptitude, 10 question आपसे एप्टीट्यूड के पूछने वाला है, 10 क्वेश्चन आपसे जीके के पूछेगा और 10 क्वेश्चन आपसे इंग्लिश के पूछेगा, ठीक है। 10 क्वेश्चन ऑफ इंग्लिश के आपसे पूछने वाला है। तो किसके लिए परेशान नहीं होना है। अगर आप रीजनिंग एप्टीट्यूड, रीजनिंग एप्टीट्यूड ये भी 10 नंबर 10 क्वेश्चन रहेंगे, ये भी 10 क्वेश्चन रहने वाले हैं, जीके के भी 10 क्वेश्चन रहेंगे और इंग्लिश के भी 10 क्वेश्चन आपके रहने वाले हैं। तो किसके लिए परेशान नहीं होना है। रीजनिंग और एप्टीट्यूड मत भी पढ़ के, नहीं भी पढ़ के जाओगे तो 10 में से 10 स्कोर कर लोगे, रीजनिंग में भी और एप्टीट्यूड में भी। बचा थोड़ा सा जीके और इंग्लिश का पार्ट, तो जीके और इंग्लिश भी बड़ी ईजी आती है। सबसे बेटर ऑप्शन बताऊं, एक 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 रामबाण आपको बता रहा हूं, एक ऐसा ट्रिक आपको बता रहा हूं कि कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं। कुछ बच्चे बुक खरीद लेंगे इंग्लिश की, सर इंग्लिश पढ़ते हैं, नहीं पूछेगा उस लायक क्वेश्चंस। कुछ बच्चे कुछ पढ़ लेंगे, कुछ बच्चे बुक्स खरीद लेंगे, सर 20 दिन में इंग्लिश प्रिपेयर कर लेते हैं। कुछ बच्चे कुछ जीके के कहीं पे बैचेस ले लेंगे, कुछ बच्चे बोलेंगे सर जीके पढ़ लेता हूँ। देखो बड़ा आसान सवाल पूछने वाला है, वन लाइनर क्वेश्चन पूछता है डीडीए, बहुत ही इजी क्वेश्चंस होते हैं, कोई बड़ा रॉकेट साइंस इन्वॉल्व नहीं होता डीडीए के अंदर। काफी वन लाइनर क्वेश्चन, बहुत इजी क्वेश्चन पूछेगा। सबसे बेस्ट है, मैं बेस्ट आपको बता देता हूं नॉन टेक को कैसे कवर करना है। सबसे पहले मैं टेक्निकल तो सब कर ही लेंगे, टेक्निकल तो सबको आता है, नॉन टेक्निकल को कैसे कवर आता है। आप डीडीए के 2018 में 2018 में जितने भी एग्जाम हुए थे, डीडीए के 2018 में जितने भी एग्जाम हुए थे, उन चाहे वो टेक्निकल हुआ हो चाहे वो नॉन टेक्निकल हुआ है, सारे पेपर ले लो। मैं ये नहीं कहता आप जेई का पेपर ले लो, आप जेई के भी ले लो, आप डबल ए वाले भी ले लो, पटवारी, जितने भी उस 2018 में जितने भी एग्जाम हुए थे सबके नॉन टेक्निकल के क्वेश्चन कर लेना। डिट्टो कॉपी मिलने वाले हैं क्वेश्चन, कॉपी क्वेश्चन मिलेगा, कुछ भी डिफरेंट नहीं मिलेगा वहां पे, ठीक है। यही क्वेश्चन कर लेना, आपको आइडिया हो जाएगा कि किस लेवल के क्वेश्चन पूछता है डीडीए और कितने इजी क्वेश्चंस वो पूछता है, ठीक है। तो बस मेरा मानना ये है, मैं जो आपको बता रहा हूं इस चीज को फॉलो कर लो भाई, 20-25 दिन बचे हैं। 2018 में जितने भी एग्जाम हुए थे नॉन टेक वाले, 2000 नॉन टेक वाले सबके पेपर उठा लो, जो ऑनलाइन हुए थे, जो टीसीएस ने कंडक्ट कराए थे, सबके सब उठा लो और सबको लगा लो, डिट्टो क्वेश्चन यहाँ पे मिल जाएंगे। आपको ये भी पता चल जाएगा रीजनिंग में क्या पूछता है, आपको ये भी पता है एप्टी में किस तरह का, जीके में किस तरह के क्वेश्चन पूछता है और इंग्लिश में, और जीके में थोड़ा सा करंट अफेयर भी पूछेगा, मिक्स सब कुछ, एक आध क्वेश्चन हिस्ट्री का पूछ लिया, एक दो क्वेश्चन पॉलिटी का, एक आध ज्योग्राफी का पूछ लेगा। यहाँ पे दिल्ली का कुछ नहीं पूछने वाला है। अगर आप सोच रहे हैं कि जीके दिल्ली की पूछेगा तो भाई दिल्ली की जीके नहीं पूछता है, ये गलत फहमी मत मिलाना, कोई बुक लेके पढ़ने मत लग जाना कि दिल्ली की जीके पूछेगा, दिल्ली का एग्जाम है, नहीं।
ये कोई भी आपसे इस तरह के क्वेश्चन नहीं करेगा दिल्ली के जीके से रिलेटेड, एक सिंगल क्वेश्चन भी नहीं पूछेगा, एक सिंगल क्वेश्चन भी आपसे नहीं पूछने वाला है जीके के लिए, कुछ नहीं पूछने वाला आपसे, ठीक है। आप ये पेपर कलेक्ट कर लो, लगा लो, आपके ये सेक्शन कहीं नहीं छूटने वाला, सारा के सारा लगा लो। इंग्लिश में सीधे सीधे क्वेश्चन पूछता है, स्पोर्ट the error एक बना देगा, या फिर कोई लाइन होगी उसमें कुछ को कंप्लीट कर दो, एक आध सिनोनियम एंटोनियम पूछ लेगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछता है इंग्लिश के अंदर भी। तो कोई रॉकेट साइंस नहीं होता, आप बुक मत पढ़ो, इधर उधर कुछ मत पढ़ो भाई, आप ये जो है ना ये पेपर किसी भी नॉन टेक जो भी पेपर टीसीएस ने कंडक्ट कराए थे, टेक्निकल नॉन टेक्निकल सब उठा लो, लगा लो, बड़े आसान क्वेश्चन है, सिलेक्शन हो जाएगा। और टेक्निकल में क्या पूछेगा, टेक्निकल में पूछेगा वन लाइनर क्वेश्चन, सीधे क्वेश्चन, न्यूमेरिकल देखने को नहीं मिलने वाला, अगर मिलता भी है देखने को तो बता कैसा न्यूमेरिकल आपसे पूछने वाला है वो, कैसा न्यूमेरिकल आपसे पूछेगा, भैया वॉइड रेशियो दिया है पॉइंट टू फाइव, बताओ पोरोसिटी कितनी होगी, इस तरह के क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। ये आपसे बस ये ये आपसे क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछने वाला है, ठीक है। वन लाइनर क्वेश्चन पूछेगा, डाटा बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछने वाला है सीधे, जिनमें ना कोई कॉन्सेप्ट लगना है, ना जिनमें कुछ हेल्दी कैलकुलेशन होनी, कुछ नहीं होने वाला उन क्वेश्चंस को। डायरेक्ट डीएमआरसी का पेपर दिया है ना, डीएमआरसी जेई का पेपर दिया है, जैसा डीएमआरसी जेई का पेपर देते हो सेम वैसा ही आता है। मैं तो ये कहता हूँ डीएमआरसी का भी थोड़ा सा स्टैंडर्ड होगा, यहाँ पे तो और डायरेक्ट बहुत ही छोटे छोटे क्वेश्चंस करने वाला है। तो सर पढ़े कहाँ से? तो सबसे बेस्ट तरीका यही है कि आपने जब एसएससी जेई की तैयारी की होगी तो आपने कुछ शॉर्ट नोट्स बनाए होंगे या किसी हैंडबुक वगैरह से पढ़ा होगा, बस उसको थोड़ा सा रिवाइज कर लो और पीवाईक्यू लगा लो, थोड़ा सा रिवाइज कर लो हर एक सब्जेक्ट को, सिलेबस देख लेना, सिलेबस भी कोई ज्यादा लेंदी नहीं है डीडीए का, वो जो सब्जेक्ट वो पूछता है। हाँ एक और गलती मत कर देना भूल के भी, क्या नहीं करना है, कुछ बुक का रट्टा मत लगा के चले जाना। बोलो कि सर सर एक काम करते हैं, क्या काम करें सर, कि गुप्ता एंड गुप्ता को रट लेते हैं सर, गुप्ता एंड गुप्ता बेस्ट रहेगी, गुप्ता एंड गुप्ता को रट के चले जाते हैं, गुप्ता एंड गुप्ता को, गुप्ता एंड गुप्ता को रट के चले जाते हैं, यूथ कंपटीशन वाली बुक को रट के मत करना ऐसी गलती भूल के भी, कोई फायदा नहीं होने वाला वहां पे, ठीक है। टीसीएस पेपर करा रहा है, ऑनलाइन पेपर जो पैटर्न होता है लाइक डीएमआरसी एसएससी वैसे ही क्वेश्चन पूछेगा, वन लाइनर क्वेश्चन होंगे, कोई ज्यादा रॉकेट साइंस इन्वॉल्व नहीं होगा, न्यूमेरिकल ना के बराबर होगा, डायरेक्ट डाटाबेस क्वेश्चन आने वाले हैं। ये बात अपने दिमाग में बैठा लो। तो जो आपने शॉर्ट नोट्स बनाए हैं टेक्निकल के लिए उसी को रिवाइज कर लो, या हैंडबुक वगैरह जो आप पढ़ी होगी आपने, जो शॉर्ट चीजें नोट की होगी वो देख लो, कोई जरूरत नहीं है। और ज्यादा से ज्यादा एक टेस्ट सीरीज जरूर लगा लेना, बीस पच्चीस दिन है, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाएगा टेस्ट सीरीज देने से कि मैं सर मेरे को कैसा कॉन्फिडेंस चाहिए ना एक थोड़ा सा, क्योंकि आप हमने प्रिपरेशन तो कर रखी है या हम कर रहे हैं लेकिन हमें वो प्रैक्टिस नहीं है, तो टेस्ट सीरीज जरूर लगा लेना, ठीक है। टेस्ट सीरीज का जरूर देख लेना, अगर टेस्ट सीरीज ज्यादा मत करना, दस पांच कुछ मत लगाना भाई, कुछ तो लगा लेना।
कुछ तो लगा लेना, मतलब आ, ये मान लो कि कुछ लगा लेना टेस्ट सीरीज के। टेस्ट सीरीज के कैसे लगाओगे कि भैया चार दो एक दो टेस्ट सेट लगा लिए, चार लगा दिए, सब्जेक्ट वाइज मत लगाना, सीधे फुल लेंथ लगाओ आप, कोई जरूरत नहीं है सब्जेक्ट वाइज की। सब्जेक्ट वाइज लगाने होंगे तो नॉन टेक्निकल के थोड़े से लगा लेना, ठीक है। तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाएगा, दो चार पांच टेस्ट अगर आप दे लोगे बच्चे तो आपके अंदर खुद से कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आखिरकार मैं कर क्या रहा हूँ, ठीक है। दो चार टेस्ट आप दे लोगे तो आपके अंदर खुद से कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आखिरकार मैं कर क्या रहा हूँ। And don't try this Gupta and Gupta Y city रटने की कोशिश मत करना, कुछ नहीं पूछने वाला, पहले ही बता देता हूँ, बड़ा पछताओगे एग्जाम में, ठीक है। तो मैंने थोड़ा थोड़ा एक आइडिया आपको देख लिया टेक्निकल कहाँ से पढ़ना है, बस रिवाइज कर लो जो चीजें आती है, उस जो नोट्स आपने बना रखे हो, जो वन लाइनर चीजें आपने नोट कर रखी होंगी, वो उन चीजों को रिवाइज कर लो, टेस्ट वगैरह दे लो। नॉन टेक्निकल के लिए मैंने बता दिया भैया, जितने एग्जाम आपने डीडीए ने रिसेंटली जो कराए थे, 18 में कराए थे मोस्ट प्रोबेबली, सारे पेपर कलेक्ट कर लो, उन्हीं को लगा लो, नॉन टेक्निकल उससे बाहर नहीं आने वाला। टेक्निकल का भी मैंने आपको बरामबान बता दिया। बाकी टेस्ट सीरीज अगर ज्वाइन करनी होगी तो मैंने भी एक ये solitude education की तरफ से एक टेस्ट सीरीज थी, अगर ज्वाइन करना हो किसी को तो इसको कर सकता है। नॉमिनल प्राइस पे मैंने दे दिया था, 149 प्राइस है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन का लिंक है, एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना, वहां पे कैटेगरी मिलेगी, टेस्ट सीरीज वाले सेक्शन में आपको ये टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, आप ज्वाइन कर सकते हो, हेल्पफुल हो सकती है आप लोगों के लिए, ठीक है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल हो सकती है अगर किसी को ज्वाइन कर रही है तो। सब्जेक्ट वाइज टेस्ट 30 दिए हैं, फुल लेंथ मैंने 10 टेस्ट दिए हैं, टोटल 40 टेस्ट है, बहुत ही नॉमिनल प्राइस है, 149 रुपीज ओनली। कहाँ कैसे ज्वाइन करोगे, आपको जाना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन का लिंक होगा, एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना solitude education की, then go to the test series section, category बनी होंगी civil, mechanical, internship, master programme, JEE and then test series. Click on the test series and you will find number of test series, वहां पे जाके ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। चलो ये हो गया, ठीक है, ये मैंने थोड़ा सा बता दिया, बाकी आप थोड़ा सा देख लेना, ठीक है। एक ये वंडर मत करना यार, किसी बुक को लेकर रटने मत बैठ जाना कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रट लेता हूँ, बिल्कुल गलत डायरेक्शन में चले जाओगे, मेहनत भी मेहनत भी कर लोगे, टाइम भी वेस्ट हो जाएगा, बाद में बड़ा पछतावा होगा। एंड इट इज, मैं एक और बात बता देता हूं कि सबसे बेटर अपॉर्चुनिटी इसलिए है क्योंकि 3 से 4 महीने में सब कुछ करा देगा, ज्वाइनिंग तक हो जाएगी यार आप लोगों की, और बेस्ट जॉब है, सेंट्रल गवर्नमेंट का पे स्केल मिलेगा, प्रमोशन फास्ट है, दिल्ली में रहोगे हमेशा और ज्वाइनिंग बहुत जल्दी कराएगा, सब कुछ बहुत बढ़िया है डीडीए के अंदर, ऐसा नहीं है। You can compare it with the CPWD, ठीक है। जो लोग अभी एसएससी मेंस दिए होंगे उनकी ज्वाइनिंग भूल जाओ, अभी एक डेढ़ साल बाद होगा उनका जो भी कुछ होना होगा, डेढ़ दो साल बाद, लेकिन डीडीए तो अभी करा देगा सब कुछ जो कि डीडीए को कराना है। तो मैं कह रहा हूं अभी भी इस चीज को, स्ट्रेटेजी को फॉलो कर लेना, रिजल्ट आपको मिल जाएंगे। बाकी टेलीग्राम का लिंक और वीडियो का जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, एप्लीकेशन का लिंक, आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं, ओके बाय।